हेलो दोस्तों, वेलकम. आज हम इस वीडियो में पत्राचार के बारे में डिस्कस करेंगे। पत्र लिखना स्कूल में कितना बढ़िया अनुभव था। पत्र लेखन लगभग सभी कक्षाओं में पूछा जाता है। अच्छा पत्र लिखना भी एक कला है, जिसके अनुसार ही परीक्षा में अंक दिए जाते हैं। आपको परीक्षा में इस टॉपिक में पूरे अंक प्राप्त हों, इसलिए इस वीडियो में पत्र लेखन से संबंधित सभी महत्वपूर्ण नियम, कुछ प्रश्न और एग्जाम्पल दिए गए हैं। आइए इसे विस्तार से जानते हैं। पत्राचार को पत्र लेखन भी कहते हैं। पत्र लेखन से जुड़े इन सभी सवालों को हमने इस वीडियो में कवर किया है, तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिए। पत्र लेखन क्या है? एक व्यक्ति अपनी भावनाओं को एक कागज के पत्र पर लिखकर दूसरे व्यक्ति के सामने प्रकट करता है, उस प्रोसेस को पत्र लेखन कहा जाता है। पत्र लेखन को चिट्ठी भी कहा जाता है। कोई व्यक्ति जब अपनी भावनाओं को दूसरे के सामने प्रकट करता है तो पत्र प्राप्त करने वाला व्यक्ति भी उस पत्र का जवाब पत्र के माध्यम से उस व्यक्ति तक पहुंचाता है। कुछ दशक पहले एक स्थान से दूसरे स्थान तक संदेश भेजने का एकमात्र साधन पत्र ही था। पत्र लेखन कैसे लिखते हैं? नीचे कुछ बिंदु दिए गए हैं जो पत्र लिखने के लिए बहुत ही आवश्यक है। फर्स्ट, सरलता से पत्र लिखें। पत्र लेखन हमेशा सरल, सीधा और स्पष्ट भाषा में होना चाहिए। पत्र लेखन में कठिन शब्दों का प्रयोग नहीं होना चाहिए। सेकंड, पत्र लेखन में अपना उद्देश्य अच्छे से लिखें। पत्र में अपना उद्देश्य को अच्छे से समझाएं, उसमें किसी भी प्रकार की शंका या जिज्ञासा नहीं होनी चाहिए। थर्ड, स्पष्टता के साथ पत्र लिखें। पत्र के द्वारा हम जो भी बात बताना चाहते हैं वो स्पष्ट वाक्य में लिखें, उसके अंदर सरल और सीधे वाक्यों का प्रयोग कीजिए। फोर्थ, पत्र लेखन हमेशा प्रभावित होना चाहिए। जब भी सामने वाले हमारा पत्र लेखन अच्छे से समझ जाता है और पढ़ पाता है, तब हमारा पत्र प्रभावित कहलाता है। पत्र लेखन में अच्छे शब्द और मुहावरों का प्रयोग करके उसे प्रभावशाली बना सकते हैं। फाइव, संक्षिप्तता से भरा पत्र लेखन होना चाहिए। पत्र लेखन में हमेशा काम की चीजें लिखी होनी चाहिए। अनावश्यक शब्दों का प्रयोग होना उचित नहीं होता। सिक्स, पत्र लेखन में मौलिकता होना आवश्यक है। मौलिकता का गुण बहुत ही अनिवार्य है जब हम पत्र लेखन लिखते हैं। पत्र लेखन लिखते समय पढ़ने वाले के विषय के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लिखें। पत्र लेखन की उपयोगिता अथवा महत्व नीचे बताए गए हैं। आजकल दूर दूर रहने वाले सगे संबंधियों व व्यापारियों को आपस में एक दूसरे के साथ मेल जोल रखने एवं संबंध रखने की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे में पत्र लेखन का महत्वपूर्ण किरदार है। निजी अथवा व्यापारिक सूचनाओं को प्राप्त करने तथा भेजने के लिए पत्र व्यवहार विषय अत्यंत कारगर है। क्रोध, जिज्ञासा, प्रार्थना, आदेश, निमंत्रण आदि अनेक भावों को व्यक्त करने के लिए पत्र लेखन का सहारा लिया जाता है।
पत्रों के माध्यम से संदेश भेजने में पत्र में लिखित सूचना पूर्ण रूप से गोपनीय रखी जाती है। पत्र को भेजने वाला तथा पत्र प्राप्त करने वाले के अलावा किसी भी अन्य व्यक्ति को पत्र में लिखित संदेश पढ़ने का अधिकार नहीं होता है। मित्र, शिक्षक, छात्र, व्यापारी, प्रबंधक, ग्राहक व अन्य समस्त सामान्य व्यक्तियों व विशेष व्यक्तियों से सूचना अथवा संदेश देने तथा लेने के लिए पत्र लेखन का प्रयोग किया जाता है। वर्तमान व्यावसायिक क्षेत्र में ग्राहकों को माल के प्रति संतुष्टि देने, व्यापार की ख्याति बढ़ाने, व्यवसाय का विकास करने के लिए इत्यादि अनेक कार्यों में पत्र व्यवहार का विशेष महत्व है। अच्छे पत्र की विशेषता। पत्रों को प्रभावशाली एवं प्रेषणीय होना चाहिए। अच्छे पत्रों में निम्न विशेषताएं होनी चाहिए। पहला, स्पष्टता। पत्र लिखते समय लेखक विशेष रूप से यह ध्यान रखें कि अपने भावों या विचारों को क्रमबद्ध रूप में व्यक्त करें, जिससे पाठक लेखक के विचारों को स्पष्ट रूप से समझ सके। प्रशासनिक तथा व्यावसायिक जीवन से संबंधित पत्रों में ये स्पष्टता और आवश्यक रहती है। दूसरा, सरल भाषा का प्रयोग। पत्र के अंदर भाषा एक विशेष हिस्सा है। पत्र की भाषा आसान होनी चाहिए। भाषा नर्म एवं शिष्ट होगी तभी पत्र पाठक को प्रभावित कर सकते हैं। कृपया, धन्यवाद जैसे आदि शब्दों का प्रयोग करके पाठक के मन को सीधे पत्र लिखने की भावना का महसूस कराना चाहिए। तीसरा, संक्षिप्तता। वर्तमान युग में सभी के लिए समय निकालना बहुत मुश्किल होता है। इस कारण व्यर्थ के लंबे पत्र लेखक व पाठक दोनों का अमूल्य समय व्यर्थ नष्ट करते हैं। मुख्य बातों को बिना किसी संदेह के लिखा जाना चाहिए। अनावश्यक रूप से लंबे शब्दों को लिखने का परित्याग किया जाना चाहिए। चौथा, संपूर्णता। पत्र संक्षिप्त लिखने की आपाधापी में कोई विचार अधूरे न हो। विचार की पूर्णता से ही भावार्थ स्पष्ट होता है। अतः जो बातें व्यक्त की जाएं, वो अपने आप में संपूर्ण हो। ऐसे पत्र ही श्रेष्ठ एवं आदर्श पत्र माने जाते हैं। पांचवा, शुद्धता। पत्र के विषय में शुद्धता आवश्यक है। पत्र लिखते समय काल, लिंग, वचन, पुरुष आदि का ध्यान रखते हुए पत्र पूर्ण करें। व्यावसायिक या प्रशासनिक पत्रों में इसका अत्यधिक महत्व है। छठवां, शिष्टता। पत्र के द्वारा लेखक का व्यक्तित्व जाना जाता है। अतः पत्र में शालीनतापूर्वक अपनी बातों को व्यक्त करना चाहिए। व्यावसायिक पत्रों में पत्रों के द्वारा ग्राहकों को आकर्षित किया जाता है, इसलिए उसमें नम्रता जरूरी हो जाता है। शिष्टता के अभाव में कोई भी पत्र चाहे जितना अच्छा क्यों न लिखा गया हो, निष्प्राण दिखाई देते हैं। सातवां, प्रभावोत्पादक। पत्र इतने रोचक एवं आकर्षक शैली में लिखे जाएं कि पढ़ते ही पाठक प्रभावित हो और पत्रों में लिखी गई बातों को सहजता से मान ले। महात्मा गांधी तथा प्रेमचंद के पत्रों में यही गुण थे जिसके कारण पढ़कर व्यक्ति उनके भावों के अनुरूप हो लिया करते थे।
आठवां, स्वच्छता। पत्र की भाषा सरल व स्पष्ट भी होनी चाहिए। साथ ही पत्र को साफ कागज पर अक्षरों का ध्यान रखते हुए साफ साफ लिखना चाहिए। यदि पत्र टाइप किया हुआ हो तो उसमें कोई गलती या काट पीट नहीं होनी चाहिए, क्योंकि यह पाठक को अच्छी नहीं लगेगी। नौवां, रुचिपूर्ण। पत्र में रोचकता के बिना पाठक को प्रभावित नहीं किया जा सकता, इसलिए पाठक के स्वभाव व सम्मान को ध्यान में रखकर पत्र को प्रारंभ करना चाहिए। पत्र में पाठक के संबंध में प्रयोग होने वाले शब्दों आदरणीय, प्रिय, महोदय आदि शब्दों का प्रयोग करना चाहिए। दसवां, पत्रों में बाहरी सजावट। पत्रों में बाहरी सजावट निम्नानुसार होनी चाहिए। लिखावट सुंदर होनी चाहिए। शीर्षक, तिथि, अभिवादन, अनुच्छेद आदि का यथास्थान उल्लेख हो। विराम चिन्हों का उचित प्रयोग वांछित है। विषय वस्तु के अनुपात में कागज का उपयोग। पत्र लेखन के प्रकार। पत्र लेखन जीवन का महत्वपूर्ण अंग है। अपने दैनिक जीवन में कभी स्वजनों को, कभी कार्यालय को और कभी व्यवसाय से संबंधित पत्र लेखन की आवश्यकता पड़ ही जाती है। इस तरह पत्रों को मुख्य तौर पर दो वर्गों में बांटा जा सकता है, औपचारिक पत्र और अनौपचारिक पत्र। औपचारिक पत्र सरकारी, अर्ध सरकारी अधिकारियों, कार्यालयों, संस्थानों और दुकानदारों आदि को लिखे जाने वाले पत्र औपचारिक पत्र कहलाते हैं। औपचारिक पत्र हम उसे लिखते हैं जिनके साथ हमारा कोई भी पारिवारिक संबंध या निजी संबंध नहीं होता। इसके अंदर हम किसी भी प्रकार की बातचीत या आत्मीयता का समावेश नहीं करते। इन पत्रों को पेशेवर भाषा में लिखा जाता है। जानकारी के लिए बता दें कि औपचारिक पत्र तीन प्रकार के होते हैं: प्रार्थना पत्र, कार्यालयी पत्र अथवा आधिकारिक पत्र, व्यावसायिक पत्र अथवा व्यापारी पत्र। पहला, प्रार्थना पत्र। जिन पत्रों में निवेदन अथवा प्रार्थना की जाती है वे प्रार्थना पत्र कहलाते हैं। ये अवकाश, शिकायत, सुधार, आवेदन के लिए लिखे जाते हैं। दूसरा, कार्यालयी पत्र अथवा आधिकारिक पत्र। विभिन्न कार्यालयों के लिए प्रयोग किए जाने अथवा लिखे जाने वाले पत्रों को कार्यालयी पत्र कहा जाता है। ये पत्र किसी देश की सरकार और अन्य देश की सरकार के बीच, सरकार और दूतावास, राज्य सरकार के कार्यालयों, संस्थानों आदि के बीच लिखे जाते हैं। कार्यालयी पत्र दो प्रकार के होते हैं, शासकीय पत्र और अर्धशासकीय पत्र। शासकीय पत्र। शासकीय पत्र में एक विशिष्ट और निर्धारित शैली होती है। इन औपचारिक पक्षों का इसमें विशेष रूप से ध्यान रखा जाता है। इसके प्रमुख अंगों में सरनामा, पत्र संख्या, पत्र प्रेषक का नाम, प्रेषिती का नाम, विषय संकेत, संदर्भ, संबोधन, विषय का स्पष्टीकरण, हस्ताक्षर व पदनाम आदि उल्लेखनीय हैं।
अर्धशासकीय पत्र। अर्धशासकीय पत्र विभिन्न सरकारी अधिकारियों के बीच का पत्र है, जिसमें व्यक्तिगत पक्षों का समावेश होता है। इसका उद्देश्य अधिकारियों की व्यक्तिगत सम्मति जानना, जानकारी या सूचना पाना, विचारों का विमर्श अथवा आदान प्रदान करना होता है। इसमें प्रेषित अधिकारी अपना हस्ताक्षर करता है, पद के नाम का उल्लेख नहीं। शासकीय एवं अर्धशासकीय पत्र में अंतर। पहला, शासकीय अथवा सरकारी पत्र प्रायः विदेशी सरकारों, राज्य सरकारों, संबद्ध तथा मातहत कार्यालयों, सार्वजनिक निकायों आदि को लिखे जाते हैं, जबकि अर्ध सरकारी पत्र प्रायः केंद्र सरकार द्वारा अपने विभाग के अधिकारियों द्वारा किसी अन्य विभाग के व्यक्ति को व्यक्तिगत ध्यान किसी विशेष बिंदुओं पर आकर्षित करने हेतु प्रेषित किए जाते हैं। दूसरा, सरकारी पत्रों में औपचारिकता अधिक होती है, परंतु अर्ध सरकारी पत्रों में औपचारिकता के साथ साथ अनौपचारिकता भी होती है। तीसरा, शासकीय पत्र के संबोधन में महोदय शब्द का प्रयोग होता है, परंतु अर्धशासकीय पत्र में प्रिय, प्रियवर के साथ नाम अथवा उपनाम का भी प्रयोग रहता है। चौथा, सरकारी पत्र में मुझे निर्देश हुआ है या मुझे आदेश हुआ है पदावली का प्रयोग कलेवर में जुड़ा रहता है। पांचवा, शासकीय पत्र में प्रेषक अपने हस्ताक्षर एवं पद का उल्लेख करता है, परंतु अर्धशासकीय पत्र में प्रायः केवल हस्ताक्षर ही किया जाता है। सरकारी अथवा शासकीय पत्र का नमूना। तीसरा, व्यापारी अथवा व्यावसायिक पत्र। व्यवसाय में सामान खरीदने व बेचने अथवा रुपयों के लेन देन के लिए जो पत्र लिखे जाते हैं उन्हें व्यावसायिक पत्र कहते हैं। आज व्यापारिक प्रतिद्वंद्विता का दौर है। प्रत्येक व्यापारी यही कोशिश करता है कि वह शीर्ष पर विद्यमान हो, व्यापार में बढ़ोतरी बनी रहे, साख भी मजबूत हो। इन उद्देश्यों की पूर्ति हेतु जिन पत्रों को माध्यम बनाया जाता है वे व्यापारिक पत्रों की श्रेणी में आते हैं। इन पत्रों की भाषा पुनर्तः औपचारिक होती है। अनौपचारिक पत्र। इसके अंतर्गत निजी एवं पारिवारिक पत्र लेखन आते हैं। इसकी भाषा एवं शैली खुली रहती है। पत्र लेखक अपनी इच्छानुसार इसमें अभिव्यक्ति दे पाता है। ये पत्र सगे संबंधी, मित्र, गुरुजन, माता पिता, भाई बहन आदि को प्रेषित किए जाते हैं। इसे मुख्यतः दो वर्गों में बांटा जाता है। पहला है सामाजिक पत्र और दूसरा निजी पत्र। सामाजिक पत्र। सामाजिक पत्र में निम्नलिखित पत्र आते हैं: विविध पत्र, बधाई पत्र, परिचय पत्र, आमंत्रण पत्र और शोक पत्र। सामाजिक पत्र का एक उदाहरण, पुत्र के विवाह का एक निमंत्रण पत्र।
निजी पत्र। निजी पत्र अनौपचारिक पत्र होता है। ये पुनर्तः पारिवारिक और आपसी रिश्तों की कोमलता, आत्मीयता के साथ ही भावपूर्ण होता है। हर्ष, विषाद, उल्लास सहज रूप से इसमें प्रस्तुत होता है। इसमें दिखावा या आडंबर नहीं होता। औपचारिक पत्रों की भांति इसकी भाषा भी सधी हुई नहीं होती। इस पत्र की कुछ प्रमुख विशेषताएं निम्नलिखित हैं। पहला, निजी पत्र में पत्र लिखने वाला अपने को मानसिक दृष्टि से पत्र पाने वाले के निकट अनुभव करता है। अतः इस पत्र में हर्ष, विषाद, उल्लास आदि भाव स्वयंमेव उत्पन्न हो जाते हैं। दूसरा, निजी पत्र मानवीय उद्गारों की सहज अभिव्यक्ति है। तीसरा, निजी पत्र पुनर्तः अनौपचारिक और आपसी रिश्तों की कोमलता और आत्मीय स्नेह से परिपूर्ण होता है। चौथा, निजी पत्र की भाषा सरल, सुबोध एवं सामान्य बोलचाल की भाषा होनी चाहिए। पांचवा, निजी पत्र में सबसे ऊपर अपने निवास स्थान का नाम, पता, दिनांक के पश्चात संबोधन, अभिवादन लिखना चाहिए। इसके पश्चात पत्र की सामग्री व अंत में पत्र प्रेषक का नाम लिखना चाहिए। छठवां, निजी पत्रों में यथायोग्य अभिवादन जरूर लिखना चाहिए। निजी पत्र का एक उदाहरण, रुपये मांगने के लिए पिताजी को पत्र। औपचारिक पत्र लेखन। औपचारिक पत्र लेखन इस प्रकार है। पहली बात यह कि पत्र के ऊपर दाहिनी ओर पत्र प्रेषक का पता और दिनांक होना चाहिए। दूसरी बात यह कि पत्र जिस व्यक्ति को लिखा जा रहा हो, जिसे प्रेषिती भी कहते हैं, उसके प्रति संबंध के अनुसार ही समुचित अभिवादन या संबोधन के शब्द लिखने चाहिए। ये पत्र प्रेषक और प्रेषिती के संबंध पर निर्भर है कि अभिवादन का प्रयोग कहाँ, किसके लिए, किस तरह किया जाए। अंग्रेजी में प्रायः छोटे बड़े सबके लिए my dear का प्रयोग होता है, किंतु हिंदी में ऐसा नहीं होता। पिता को पत्र लिखते समय हम प्रायः पूज्य पिताजी लिखते हैं। शिक्षक अथवा गुरुजन को पत्र लिखते समय उनके प्रति आदर भाव सूचित करने के लिए आदरणीय या श्रद्धेय जैसे शब्दों का व्यवहार करते हैं। यह अपने अपने देश के शिष्टाचार और संस्कृति के अनुसार चलता है। अपने से छोटे के लिए हम प्रायः प्रियवर, चिरंजीव जैसे शब्दों का उपयोग करते हैं। प्रधानाचार्य, पदाधिकारियों, व्यापारियों, ग्राहकों, पुस्तक विक्रेता, संपादक आदि को लिखे गए पत्र औपचारिक पत्र कहलाते हैं। औपचारिक पत्र लेखन हिंदी में लिखते समय ध्यान रखने योग्य बातें।
औपचारिक पत्र नियमों में बंधे हुए होते हैं। इस प्रकार के पत्रों में नपी तुली भाषा का प्रयोग किया जाता है। इसमें अनावश्यक बातों का उल्लेख नहीं किया जाता। पत्र का आरंभ व अंत प्रभावशाली होना चाहिए। पत्र की भाषा सरल, लेख स्पष्ट व सुंदर होना चाहिए। यदि आप कक्षा अथवा परीक्षा भवन से पत्र लिख रहे हैं तो कक्षा अथवा परीक्षा भवन अपने पता के स्थान पर तथा क ख ग अपने नाम के स्थान पर लिखना चाहिए। पत्र पृष्ठ के बाईं ओर से मार्जिन लाइन के साथ मिलाकर लिखें। पत्र को एक पृष्ठ में ही लिखने का प्रयास करना चाहिए ताकि तारतम्यता बनी रहे। प्रधानाचार्य को पत्र लिखते समय प्रेषक के स्थान पर अपना नाम, कक्षा व दिनांक लिखना चाहिए। अनौपचारिक पत्र लेखन। अनौपचारिक पत्र लिखते समय ध्यान रखने योग्य बातें। भाषा सरल व स्पष्ट होनी चाहिए। संबंध व आयु के अनुकूल संबोधन, अभिवादन व पत्र की भाषा होनी चाहिए। पत्र में लिखी बात संक्षिप्त होनी चाहिए। पत्र का आरंभ व अंत प्रभावशाली होना चाहिए। भाषा और वर्तनी शुद्ध तथा लेख स्वच्छ होना चाहिए। पत्र प्रेषक व प्रापक वाले का पता साफ व स्पष्ट लिखा होना चाहिए। कक्षा या परीक्षा भवन से पत्र लिखते समय अपने नाम के स्थान पर क ख ग तथा पते के स्थान पर कक्षा या परीक्षा भवन लिखना चाहिए। अपना पता और दिनांक लिखने के बाद एक पंक्ति छोड़कर आगे लिखना चाहिए। अनौपचारिक पत्रों को लिखने के उद्देश्य। अनौपचारिक पत्रों को लिखने का मुख्य उद्देश्य अपने परिवार वालों को, प्रियजनों को, सगे संबंधियों को, मित्रजनों आदि को निजी संदेश भेजना है। किसी निजी जन को बधाई देने, शोक सूचना देने, विवाह, जन्मदिन पर आमंत्रित करने के लिए आदि के लिए इन्हीं पत्रों का प्रयोग किया जाता है। खुशी, दुख, उत्साह, गुस्सा, नाराजगी, सलाह, सहानुभूति इत्यादि भावनाओं को अनौपचारिक पत्र के माध्यम से व्यक्त करना। समस्त अनौपचारिक कार्यों के लिए अनौपचारिक पत्रों का प्रयोग किया जाता है। अनौपचारिक पत्र के भाग। पहला, प्रेषक का पता। अनौपचारिक पत्र लिखते समय सबसे पहले प्रेषक का पता लिखा जाता है। पता पत्र के बाईं ओर लिखा जाता है। दूसरा है तारीख। प्रेषक के पते के ठीक नीचे बाईं ओर तिथि लिखी जाती है। ये तिथि उसी दिवस की होनी चाहिए जब पत्र लिखा जा रहा है। तीसरा है संबोधन। तिथि के बाद जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसे संबोधित किया जाता है। संबोधन का अर्थ है किसी व्यक्ति को पुकारने के लिए इस्तेमाल शब्द। संबोधन के लिए प्रिय, पूज्य, स्नेहिल, आदरणीय आदि सूचक शब्दों का प्रयोग किया जाता है। चौथा है अभिवादन। संबोधन के बाद नमस्कार, सादर चरण स्पर्श आदि रूप में अभिवादन लिखा जाता है।
पांचवा है विषय वस्तु। अभिवादन के बाद मूल विषय वस्तु को क्रम से लिखा जाता है। जहां तक संभव हो अपनी बात को छोटे छोटे परिच्छेदों में लिखने का प्रयास करना चाहिए। छठवां है स्वनिर्देश या अभिनिवेदन। इसके अंतर्गत प्रसंग अनुसार आपका, भवदीय, शुभाकांक्षी आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। सातवां है हस्ताक्षर। पत्र में अभिनिवेदन के पश्चात अपना नाम लिखा जाता है अथवा हस्ताक्षर किए जाते हैं। औपचारिक और अनौपचारिक पत्र में अंतर। औपचारिक पत्रों को सरकारी सूचनाओं तथा संदेशों के प्रेषण में शामिल किया जाता है, जबकि अनौपचारिक पत्रों को पारिवारिक, निजी सगे संबंधियों, दोस्तों आदि को लिखा जाता है। औपचारिक पत्रों के अंदर शिष्ट भाषा का प्रयोग किया जाता है, जबकि अनौपचारिक पत्रों के अंदर प्रेम, स्नेह, दया, सहानुभूति आदि भावनाओं से परिपूर्ण भाषा का प्रयोग किया जाता है। औपचारिक पत्रों का व्यापारिक जगत में विशेष महत्व होता है, जबकि अनौपचारिक पत्रों का व्यापारिक जगत में कोई उपयोग नहीं होता है। औपचारिक पत्रों को लिखने का एक औपचारिक उद्देश्य होना आवश्यक होता है, जबकि अनौपचारिक पत्रों को लिखने का कोई मुख्य उद्देश्य नहीं होता है। औपचारिक पत्रों में मुख्य विषय को मुख्यतः तीन अनुच्छेदों में विभाजित किया जाता है, जबकि अनौपचारिक पत्रों के मुख्य विषय को अधिकतम दो अनुच्छेदों में विभाजित किया जाता है। औपचारिक पत्रों को स्पष्टता से लिखा जाता है, जिससे किसी सूचना या कार्य में बाधा अथवा संशय उत्पन्न न हो सके, जबकि अनौपचारिक पत्र भावनात्मक रूप से लिखे जाते हैं। औपचारिक पत्रों का महत्व विशेष कार्यों के लिए होता है, जबकि अनौपचारिक पत्र का उपयोग सामान्य बातचीत के लिए भी किया जाता है। पत्र प्रेषक। पत्र भेजने वाला को पत्र प्रेषक कहते हैं। पत्रों को प्राप्त करने वाले को पत्र प्राप्तकर्ता कहते हैं। पत्र लेखन में अलग अलग प्रकार के अंग होते हैं। पत्र लेखन लिखते समय कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ही जरूरी है। पहला, पत्र प्रेषक का नाम और उस दिन की दिनांक। ऊपर बताए गए दोनों चीजों को दाएं कोने में लिखा जाता है। साथ ही जब भी हम किसी व्यवसाय और कार्यालय को पत्र लिखते हैं, तब प्रेषक का नाम लिखना भी अनिवार्य है। दूसरा, पत्र पाने वाले का नाम और पता। प्रेषक लिखने के बाद पत्र पाने वाले के बारे में लिखा जाता है। पत्र पाने वाले के बारे में नीचे बताए गए चीजें लिखें। पत्र पाने वाले का नाम, उनका पद नाम, कार्यालय का नाम, वहाँ का स्थान, वहाँ का शहर, जिला और साथ में पिन कोड भी लिखें। तीसरा, पत्र लेखन लिखने का विषय संकेत। विषय संकेत में पत्र लेखन कौन से विषय में लिखा जा रहा है, उसकी जानकारी देना बहुत ही आवश्यक है।
चौथा, पत्र लेखन में संबोधन करना आवश्यक है। विशेषण के लिखने के बाद पत्र के बाईं तरफ संबोधन का प्रयोग होता है, जैसे प्रिय भाई, प्रिय मित्र, आदरणीय। बड़ों के लिए नीचे बताए गए शब्दों का प्रयोग करते हैं: पूज्य, मान्यवर, आदरणीय, माननीय। पांचवा, पत्र लेखन में अभिवादन करें। कार्यालय और व्यावसायिक जगह पर जब हम पत्र लिखते हैं तब अभिवादन का प्रयोग नहीं करते। हमारे रिश्तेदारों को अभिवादन शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं, जैसे सादर नमस्ते, नमस्कार, प्रणाम आदि। छठवां, मुख्य सामग्री लिखें। संबोधन लिखने के बाद हम पत्र लेखन में मूल सामग्री का प्रयोग करते हैं। इसके अंदर समय परिस्थिति के अनुसार विषय लिखते हैं। सातवां, पत्र लेखन में समाप्त के समय समापन सूचक शब्दों का प्रयोग करें। जब हम पत्र लेखन का समापन करते हैं तभी कुछ शब्दों का प्रयोग करते हैं, जैसे आपका, आपका प्रिय, आपका आज्ञाकारी, स्नेही, भवदीय आदि। आठवां, हस्ताक्षर और नाम भी लिखें। समापन शब्दों के बाद पत्र लिखने वालों को हस्ताक्षर और अपना पूरा नाम लिखना आवश्यक है। नौवां, संलग्नक में भेजें। जब भी हम सरकारी पत्र लिखते हैं तब उसे संलग्नक करके भेजें। दसवां, पुनश्च शीर्षक लिखें। पत्र लेखन लिखने के बाद उसके अंदर हस्ताक्षर और संलग्न शब्दों का प्रयोग होने के बाद उसे पुनश्च शीर्षक देकर फिर से हस्ताक्षर लिखा जाता है। एग्जाम में पूछे जाने वाले पत्र लेखन का उदाहरण। अपने मोहल्ले की सफाई हेतु स्वास्थ्य अधिकारी को पत्र। थानेदार को पत्र लिखकर मोहल्ले में होने वाली चोरियों के प्रति सतर्कता बरतने का आग्रह कीजिए। नगर निगम के अध्यक्ष स्वास्थ्य अधिकारी को एक पत्र लिखिए जिसमें वार्ड की सफाई के लिए अनुरोध हो। अपने पिताजी को पत्र के माध्यम से परीक्षा की तैयारी से अवगत कराइए। संपादक को एक पत्र लिखकर गर्मियों में अपने मोहल्ले में होने वाली पानी की दिक्कत की ओर नगर पालिका अध्यक्ष का ध्यान आकर्षित कीजिए। मासिक शुल्क से छूट के लिए प्राचार्य को एक पत्र लिखिए। अपने पिताजी को एक पत्र लिखिए जिसमें देश की ज्वलंत समस्याओं का उल्लेख करते हुए इन समस्याओं के समाधान हेतु एक नागरिक का क्या कर्तव्य हो के संबंध में जानकारी दीजिए।
कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर। प्रश्न एक, पत्र लेखन क्या है? आंसर, पत्र लेखन एक ऐसी कला है जिसके माध्यम से दो व्यक्ति या दो व्यापारी जो एक दूसरे से काफी दूरी पर स्थित हो, परस्पर एक दूसरे को विभिन्न कार्यों अथवा सूचनाओं के लिए पत्र लिखते हैं। प्रश्न दो, पत्र लेखन कितने प्रकार के हैं? उत्तर, पत्र लेखन दो प्रकार के होते हैं। पहला औपचारिक पत्र और दूसरा अनौपचारिक पत्र। प्रश्न तीन, पत्र में क्या क्या लिखना जरूरी होता है? आंसर, पत्र लिखते समय सबसे ऊपर जिसे पत्र लिखा जा रहा है उसका पता लिखना होता है। पता लिखने के बाद उसके नीचे पत्र लिखने की तारीख लिखी जाती है। प्रश्न चार, पत्र के मुख्य भाग कौन कौन से होते हैं? आंसर, पत्र लेखन के मूल रूप से तीन भाग होते हैं। जैसे पहला प्रारंभ भाग, यानी पत्र के आरंभ में पत्र लिखकर हम प्रेषक के पते का अभिवादन करने लगते हैं। दूसरा मध्य भाग, यानी पत्र लेखन में मूल विषय के बारे में व्यक्त करने के लिए कि हम अपने पत्र में मुख्य समाचार विस्तार से लिखते हैं, जो कि 150 से 200 शब्दों में है। तीसरा अंतिम भाग, अर्थात पत्र लेखन का अंत, जिसमें हम प्रेषक का नाम या देश का नाम, पता आदि लिखते हैं। प्रश्न पाँच, औपचारिक पत्र कौन से होते हैं? औपचारिक पत्र वो पत्र होते हैं जिसके अंतर्गत कार्यालयी पत्र, सरकारी पत्र, व्यावसायिक पत्र और प्रार्थना पत्र आदि आते हैं। इस पत्रों को निर्धारित प्रारूप में लिखा जाता है और इन पत्रों की भाषा औपचारिक या पेशेवर होती है। प्रश्न छह, अनौपचारिक पत्र कौन से होते हैं? अनौपचारिक पत्र वो पत्र होते हैं जो अपने रिश्तेदारों, मित्र या करीबी परिचितों को लिखे जाते हैं। ऐसे पत्रों में कभी-कभी भावात्मकता भी छलकती है, क्योंकि यह पत्र मित्रों और परिचितों को लिखे जाते हैं और ऐसे व्यक्तियों से हमारे भाव जुड़े होते हैं। इस पत्रों को अनौपचारिक भाषा में लिखा जाता है। प्रश्न सात, पत्र का क्या उपयोग है? पत्र का उपयोग करके कोई भी व्यक्ति अपनी बातों को एक कागज पर लिखकर दूसरे व्यक्ति तक संदेश के रूप में भेज सकता है। पत्र को पढ़कर उस व्यक्ति को जानकारी प्राप्त होगी। उसके बाद वह आपको आपके पत्र के उत्तर में वापस पत्र लिखकर भेजेगा।